हेलो एवरीवन, आज हम बात करने वाले हैं homocystinuria की। तो homocystinuria की हम बात करेंगे और homocystinuria के करीब करीब जो इससे रिलेटेड डिजीज़ है वो भी हम बात करेंगे, क्योंकि homocystinuria एंजाइम रिलेटेड डिजीज़ है और इसी एंजाइम रिलेटेड डिजीज़ में और सारी डिजीज़ आती हैं जो इस होमोसिस्टीन के मेटाबॉलिज्म में प्रॉब्लम की वजह से आती हैं, वो भी हम देखेंगे। ठीक है, तो ये देखिए, ये हमारी जो बुक में पाथवे दिया गया था वो है, इसमें हमने थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दिया ताकि ये पूरा हमें अच्छे से समझ में आ जाए, हमें एक साथ सारी चीज़ें समझ में आ जाएँ। तो देखिए, ये मिथियोनिन हमारा है जो कि डाइट से आता है, क्योंकि ये इसेंशियल अमाइनो एसिड है। तो डाइट से मिथियोनिन हमारा आया और यहाँ मिथियोनिन ट्रांसपोर्टर प्रोटीन होती है जिसके थ्रू ये मिथियोनिन टारगेट सेल तक आ जाता है। अब यहाँ देखिए, ये मिथियोनिन ये कन्वर्ट हो जाता है एस एडिनोसिन मिथियोनिन में। तो ये एस एडिनोसिन मिथियोनिन और इसमें फ़र्क क्या होता है कि यहाँ पे एडिनासाइल ऐड हो जाता है और ये एडिनासाइल ऐड होता है, यहाँ पे एंजाइम वर्क करता है, उसका नाम है मिथियोनिन एडिनोसाइल ट्रांसफरेज, जिसको हम एम ए टी बोलते हैं। तो बस यहाँ पे फ़र्क क्या हो गया कि एडिनोसाइल ऐड हो गया और मिथियोनिन में देखिए पहले से मिथाइल प्रेजेंट था, अब इसमें भी मिथाइल प्रेजेंट है, लेकिन अब देखिए एस ए एम से यहाँ पे मिथाइल ट्रांसफरेज आया और इसमें जो मिथाइल प्रेजेंट था यहाँ से जो आया था इस मिथाइल को रिमूव कर दिया और अब ये S A M S A H बन गया, एस एडिनोसाइल होमोसिस्टीन। तो ये एस एडिनोसाइल होमोसिस्टीन बन गया। अब इस एस एडिनोसाइल होमोसिस्टीन पे एडिनोसाइल होमोसिस्टीन वर्क करेगा और इसमें देखिए जो ये एडिनोसाइल यहाँ ऐड हुआ था इसको यहाँ से रिमूव कर देगा। तो ये एडिनोसाइल रिमूव हो गया यहाँ से, तो इसमें बचा क्या, सिर्फ होमोसिस्टीन। तो देखिए ये एस एडिनोसाइल होमोसिस्टीन या एस ए एच होमोसिस्टीन में कन्वर्ट हो गया। तो ये हमने देख लिया कि मिथियोनिन से होमोसिस्टीन कैसे बनता है, ये पूरा हो गया। अब ये होमोसिस्टीन जो बना, देखिए होमोसिस्टीन के दो फेथ हैं, ठीक है, दो इसका वो है और हम दोनों बात करेंगे। यहाँ पे देखिए सबसे पहले होमोसिस्टीन ये कन्वर्ट होता है मिथियोनिन में, और देखिए होमोसिस्टीन में यहाँ पे मिथाइल ग्रुप प्रेजेंट नहीं है, ठीक है, क्योंकि देखिए मिथाइल ग्रुप पहले से यहाँ पे रिमूव हो गया। अब होमोसिस्टीन से जब मिथियोनिन बनेगा तो मिथियोनिन में यहाँ पे देखिए मिथाइल ग्रुप प्रेजेंट होना चाहिए। तो अब ये मिथाइल ग्रुप आएगा कहाँ से, तो ये इस रिएक्शन से आता है। इसको हम थोड़ा सा और देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे नॉर्मली क्या बताया गया, वैसे ही देखिए मिथाइल फोलेट और कोबालामाइन ये दोनों में जब रिएक्शन होता है तो ये मिथाइल जो है यहाँ पे मिथाइल ट्रांसफरेज एंजाइम वर्क करता है और मिथाइल को यहाँ से उठा के यहाँ कर देता है। तो देखिए मिथाइल बी ट्वेल्व बन गया, मिथाइल कोबालामाइन, और फोलेट को यहाँ नहीं दिखाया गया, फोलेट यहाँ बनता है, ठीक है। तो ये है, तो इसको इस तरह समझ समझने से हम इसको इस तरह समझ लें। तो थोड़ी देर के लिए इसको हम भूल जाते हैं, तो इसको हम मिटा देते हैं अभी कुछ देर के लिए, ठीक है। तो देखिए यही चीज़ हमने यहाँ पे एक्सप्लेन किया है, अभी और अच्छे से समझ में आ जाएगा। देखिए हम इसको मिटा दिए और उसके बाद देखिए ये होमोसिस्टीन से मिथियोनिन में कन्वर्ट कैसे हुआ। तो होमोसिस्टीन में सी एच थ्री नहीं है, यानी मिथाइल नहीं है, और यहाँ पे मिथाइल चाहिए, तो इसके लिए यहाँ पे देखिए मिथाइल कोबालामाइन की ज़रूरत पड़ती है। तो होमोसिस्टीन मिथाइल कोबालामाइन के साथ वर्क करता है और यहाँ पे मिथाइल सिंथेज या मिथाइल ट्रांसफरेज एंजाइम वर्क करता है, जो यहाँ से मिथाइल ग्रुप को लेता है और यहाँ मिथियोनिन में भेज देता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ से मिथाइल ग्रुप गया और यहाँ पे चला गया, तो होमोसिस्टीन कन्वर्ट हो गया मिथियोनिन में, और मिथाइल जब यहाँ से चला गया तो यहाँ पे देखिए सिर्फ कोबालामाइन बचा बी ट्वेल्व। अब ये बी ट्वेल्व देखिए अब फिर क्या होगा, यहाँ देखिए ये हमारा मिथाइल टेट्राहाइड्रोफोलेट है, इसको हम फाइव मिथाइल टेट्राहाइड्रोफोलेट भी बोलते हैं। तो ये मिथाइल टेट्राहाइड्रोफोलेट ये हमारे डाइट से आता है, और जब डाइट से आता है तो जब ये इंटेस्टाइन में होता है ना तो वहाँ पे इसका मिथाइलेशन हो जाता है। जो हमारा फोलेट आता है उस फोलेट का यहाँ इंटेस्टाइन में इसका मिथाइलेशन हो जाता है, इस वजह से ताकि ये आसानी से ब्लड में डिजॉल्व हो जाए और टारगेट टिश्यू तक पहुँच जाए। तो यहाँ मिथाइलेशन हो जाता है तो पता चला ये मिथाइल टेट्राहाइड्रोफोलेट ये हमारे डाइट से आता है। अब ये मिथाइल टेट्राहाइड्रोफोलेट जब डाइट से आया तो देखिए यहाँ पे मिथाइल प्रेजेंट है। अब ये कंबाइन होगा कोबालामाइन के साथ, और देखिए अब यहाँ पे भी मिथाइल ट्रांसफरेज वर्क करेगा, और जब मिथाइल ट्रांसफरेज वर्क करेगा तो इस मिथाइल को ये ट्रांसफर कर देगा मिथाइल कोबालामाइन पे। तो देखिए मिथाइल यहाँ से यहाँ चला गया, फिर ये साइकिल ऐसे चलती रहेगी, यहाँ से यहाँ जाएगा और ये होमोसिस्टीन मिथियोनिन में कन्वर्ट हो जाएगा, यहाँ मिथाइल यहाँ चला गया। तो देखिए मिथाइल यहाँ डाइट से आया, मीन्स टेट्राहाइड्रोफोलेट डाइट से आया, उसमें मिथाइल भी आया उसके साथ। तो मिथाइल देखिए यहाँ से फिर यहाँ यहाँ चला गया मिथाइल, और फिर ये होमोसिस्टीन से मिथियोनिन कन्वर्ट होने में ये मिथाइल चला गया यहाँ, फिर ये मिथाइल देखिए इसका फेथ देखिए ऐसे, तो ये पूरा चलते रहता है। तो हमने इसकी बात की, यही चीज़ यहाँ पे, यहाँ पे भी यही चीज़ दी गई थी, ठीक है, ये हो गया। और उसके बाद फिर हम इस होमोसिस्टीन की आगे बात करते हैं कि ये एक फेथ हो गया, मिथियोनिन में कन्वर्ट हो गया। अब इस होमोसिस्टीन पे देखिए सिस्टाथियोन सिंथेज वर्क करता है, और ये सिस्टाथियोन सिंथेज सीरीन के प्रेजेंस में, यानी सीरीन यहाँ से कंबाइन होता है, और यहाँ पे देखिए कोफैक्टर जो होता है विटामिन बी सिक्स, तो इस कोफैक्टर के प्रेजेंस में ये सिस्टाथियोन सिंथेज वर्क करता है और होमोसिस्टीन और सिस्टीन को जोड़ता है और इससे बन जाता है सिस्टोथियोनिन। तो ये सिस्टोथियोनिन बन गया। अब ये सिस्टोथियोनिन देखिए यहाँ पे एंजाइम वर्क करता है सिस्टोथियोनेज, और ये सिस्टोथियोनेज ये भी बी सिक्स के प्रेजेंस में वर्क करता है, यानी ये कोफैक्टर का काम करता है, और ये कन्वर्ट हो जाता है सिस्टीन में, और सिर्फ सिस्टीन में नहीं कन्वर्ट होता है, सिस्टीन के साथ होमोसीरिन में भी कन्वर्ट होता है, लेकिन यहाँ पे सिस्टीन सिर्फ दिखाया गया है, होमोसीरिन में भी कन्वर्ट होता है। और ये होमोसीरिन ये देखिए ये आगे जाके सक्सिनाइल को ए बनाता है और फिर ये टीसीए साइकिल में जाता है। तो पता चला कि ये होमोसिस्टीन या मिथियोनिन ये जो है ये हमारे ग्लूकोजेनिक अमाइनो एसिड है, तो ये इसका फेथ हो गया, ठीक है, यहाँ से एनर्जी प्रोडक्शन हो गया, तो ये हो गया। इसके बाद हम पहले इन डिजीज़ की बात कर लेते हैं, उसके बाद फिर हम इसकी पूरी बात करेंगे। तो देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं ऑस्थोज सिंड्रोम या स्मिथ स्टोरेज डिजीज़। तो ऑस्थोज सिंड्रोम या स्मिथ स्टोरेज डिजीज़, ये देखिए ये यहाँ पे हमारा जो मिथियोनिन ट्रांसपोर्टर प्रोटीन है इसमें डिफेक्ट की वजह से होता है, तो मिथियोनिन एब्जॉर्ब नहीं हो पाएगा और ट्रांसपोर्ट नहीं हो पाएगा, तो इसकी वजह से ये हमको ऑस्थोज सिंड्रोम देखने को मिलता है। और उसके बाद देखिए प्राइमरी हाइपर मिथियोनिमिया, तो प्राइमरी हाइपर मिथियोनिमिया देखिए यहाँ पे ये जो एंजाइम है हमारा एम ए टी, ये इंजाइम डिफिशिएंट हो जाता है, इसकी कमी हो जाती है, जिसकी वजह से मिथियोनिन एस ए एम यानी एस एडिनोसिन मिथियोनिन में कन्वर्ट नहीं हो पाता है, ठीक है। तो यहाँ पे मिथियोनिन एक्यूमुलेट हो जाएगा, तो ये हो गया। और इसकी क्लिनिकल फाइंडिंग की हम बात करें तो देखिए यहाँ से यहाँ पे बॉइल्ड कैबेज ऑर्डर आता है, बस इसमें इतना जानना काफ़ी है। और उसके बाद फिर देखिए क्लासिक होमोसिस्टिन्यूरिया, तो देखिए क्लासिक होमोसिस्टिन्यूरिया में क्या होता है, ये देखिए सिस्टाथियोनिन सिंथेज, ये जो एंजाइम है यही डिफिशिएंट हो जाता है, इसी में प्रॉब्लम आ जाती है, इसकी कमी हो जाती है, तो इसी को हम होमोसिस्टिन्यूरिया भी बोलते हैं, क्लासिक होमोसिस्टिन्यूरिया या होमोसिस्टिन्यूरिया। इसके बारे में पूरे डिटेल से बात करने वाले हैं। और उसके बाद फिर देखिए क्या है सिस्टाथायोन्यूरिया। तो सिस्टाथायोन्यूरिया देखिए यहाँ पे इस एंजाइम में प्रॉब्लम आ जाती है और ये एंजाइम है सिस्टाथियोनेज। तो सिस्टाथियोनेज जब वर्क नहीं करेगा तो ये सिस्टाथियोनिन कन्वर्ट नहीं होगा सिस्टीन में और होमोसीरिन में, तो इस एंजाइम की डिफिशियंसी की वजह से सिस्टाथियोन्यूरिया होगा, ठीक है। और उसके बाद फिर है नॉन क्लासिक हीमोसिस्टिन्यूरिया। तो ये नॉन क्लासिक हीमोसिस्टिन्यूरिया में देखिए यहाँ पे टेट्राहाइड्रोफोलेट, मिथाइल टेट्राहाइड्रोफोलेट या मिथाइल कोबालामाइन में प्रॉब्लम आ जाती है, जिसकी वजह से जब ये मिथाइल टेट्राहाइड्रोफोलेट में प्रॉब्लम आएगी तो मिथाइल कोबालामाइन भी नहीं बनेगा, या अगर मिथाइल कोबालामाइन में प्रॉब्लम आ रही है तब भी ये रिएक्शन रुक जाएगी, ठीक है, और होमोसिस्टीन मिथियोनिन में कन्वर्ट नहीं हो पाएगा, तो ये प्रॉब्लम आती है। तो यहाँ तक हो गया। अब हम यहाँ से बात करते हैं, देखिए क्या है। तो कॉजेज ऑल ऑटोसोमल रेसेसिव। तो होमोसिस्टिन्यूरिया जितने भी टाइप के होते हैं सब जो होते हैं ऑटोसोमल रेसेसिव होते हैं, ये पहला हो गया। और उसके बाद फिर देखिए पहला पॉइंट क्या बताया गया कि सिस्टोथियोन सिंथेज डिफिशियंसी। तो ये होमोसिस्टिन्यूरिया जो होता है ये सिस्टोथियोन सिंथेज की डिफिशियंसी की वजह से होता है। अब ट्रीटमेंट की बात कर लें तो देखिए तो देखिए डिक्रीज मिथियोनिन, तो मिथियोनिन को हम डिक्रीज कर देंगे डाइट में, और इंक्रीज सिस्टीन, तो सिस्टीन देखिए ये जो है इसको हम डाइट में इंक्रीज कर देंगे, और इंक्रीज बी सिक्स, और बी सिक्स यहाँ पे देखिए ये देखिए ये कोफैक्टर का काम करता है, तो इसको भी हम इंक्रीज कर देंगे ताकि अगर इसमें जो एंजाइम है वो प्रॉपर वर्क कर सकें। और देखिए B twelve and folate in diet, तो बी ट्वेल्व और फोलेट ये डाइट में देंगे, बहुत ज़्यादा नहीं देंगे लेकिन ये नॉर्मल मिकदार में देते रहेंगे ताकि ये जो हमारी साइकिल है ये चलती रहे, इसमें ना कमी आए, ठीक है, ये हो गया। और उसके बाद फिर देखिए क्या बताया गया, if decrease affinity of cystathionine synthase for pyridoxal phosphate, तो अगर पायरिडॉक्सल फॉस्फेट जिसको पीएलपी बोलते हैं, अगर सिस्टोथियोन इस एंजाइम की एफिनिटी कम हो जा रही है इस बी सिक्स की वजह से, मतलब बी सिक्स के लिए, तो अब हम क्या करेंगे, इस ये एंजाइम प्रेजेंट है लेकिन इसकी एफिनिटी कम हो गई और ये ज़्यादा इफेक्टिव इस पर अब नहीं रहा, तो क्या करेंगे, इस कंडीशन में हम ट्रीटमेंट देंगे और इसमें हम बी सिक्स बहुत ज़्यादा दे देंगे ताकि बी सिक्स ज़्यादा रहेगा तो इसको ज़्यादा स्टिमुलेट कर पाएगा, ये हो गया। And increase cysteine in diet, और जब तक ये कन्वर्ट होगा उस लेवल को मेंटेन करने के लिए सिस्टीन भी हम दे देंगे ताकि यहाँ से ये जो इसका आगे का मेटाबॉलिक पाथवे है वो चलता रहे।
और फिर है if methionine synthase homocysteine methyl transferase deficiency treatment increase methionine in diet. तो ये बता रहे हैं कि अगर ये मिथियोनिन सिंथेज, देखिए ये मिथियोनिन सिंथेज जिसको हम होमोसिस्टीन मिथाइल ट्रांसफरेज बोलते हैं, तो होमोसिस्टीन से मिथाइल ट्रांसफरेज देखिए ये यहाँ से मिथाइल को लेता है और यहाँ पे लेके चला जाता है। तो इसी मिथियोनिन सिंथेज या होमोसिस्टीन मिथाइल ट्रांसफरेज की अगर डिफिशियंसी हो जा रही है तो हम ट्रीटमेंट क्या देंगे, तब हम ट्रीटमेंट देंगे इंक्रीज मिथियोनिन इन डाइट। तो ये मिथियोनिन बन नहीं पाएगा इसकी डिफिशियंसी की वजह से, तो हम डाइट में मिथियोनिन को बढ़ा देंगे ताकि यहाँ से ज़्यादा एब्जॉर्ब हो। और उसके बाद फिर देखिए methylene tetrahydrofolate reductase M T H F R, अगर इसकी डिफिशियंसी हो रही है तो क्या करेंगे, treatment increase folate in diet, तो डाइट में फोलेट को ज़्यादा दे देंगे। तो देखिए ये क्या है, ये देखिए ये हमारा है मिथियोनिन टेट्राहाइड्रोफोलेट। ये मिथियोनिन टेट्राहाइड्रोफोलेट इस M T H F R की मदद से ये कन्वर्ट होता है मिथाइल टेट्राहाइड्रोफोलेट में, ठीक है। अब ये मिथाइल टेट्राहाइड्रोफोलेट देखिए फिर ये इस यहाँ पे जाता है, फिर यहाँ से मिथाइल ग्रुप यहाँ जाता है, तो इस पाथवे में हेल्प करता है। तो अगर इस एंजाइम की डिफिशियंसी हो जा रही है एम टी एच एफ आर के, तो हम डाइट में मिथाइल टेट्राहाइड्रोफोलेट ज़्यादा कर देंगे, मीन्स डाइट में हम फोलिक एसिड बढ़ा देंगे, उसकी वजह से डायरेक्ट ये चीज़ मिल जाएगी, तो इसकी कमी पूरी हो जाएगी। तो यही यहाँ पे बताया गया कि ट्रीटमेंट इसका यह है कि फोलेट इन डाइट। तो हमने देख लिया कि यहाँ पे जो एंजाइम की डिफिशियंसी होने वाली थी वो अगर हो रही है तो उसका ट्रीटमेंट क्या होगा, तो यहाँ पे हमने ट्रीटमेंट देख लिया। अब यहाँ पे हम इसका क्लिनिकल प्रेजेंटेशन देख लेते हैं। तो देखिए all forms result in excess homocysteine, तो जितने भी यहाँ पे डिस्कस किया गया है सब में देखिए या तो यहाँ पे प्रॉब्लम आ सकती है, तो यहाँ पे प्रॉब्लम आ सकती है, या तो इसमें बी ट्वेल्व में प्रॉब्लम आएगी, या तो इसमें प्रॉब्लम आएगी। तो सबकी वजह से देखिए या तो ये वाला पाथवे भी रुक जाएगा, या तो ये वाला पाथवे रुकेगा, या तो ये वाला पाथवे रुकेगा, तो इसकी वजह से होमोसिस्टीन सब में बढ़ जाएगा। और इसमें क्लिनिकल फाइंडिंग क्या मिलेंगी, तो देखिए इसमें होमोसिस्टीन्यूरिया देखने को मिलेगा। और होमोसिस्टीन्यूरिया में देखिए होमोसिस से हमको याद रखना है, H O M O O C Y, तो इससे हम याद रखेंगे। और ये देखिए इसमें सबसे पहली फाइंडिंग एच से हम देख रहे हैं कि होमोसिस्टीन इन यूरिन, यूरिन में होमोसिस्टीन बहुत ज़्यादा प्रेजेंट होंगी, ठीक है। और दूसरा क्या है, ऑस्टियोपोरोसिस, तो हमको ओ से देखिए ऑस्टियोपोरोसिस देखने को मिलेगा। एम से देखिए हमको मार्फेनाइड हैबिटस देखने को मिलेगा एम से। और उसके बाद फिर देखिए ओ से हमको क्या ऑक्यूलर चेंजेस देखने को मिलेंगे। ऑक्यूलर चेंजेस में क्या देखने को मिलेगा, downward and inward lens subluxation, तो लेंस जो है ये डाउनवर्ड और इनवर्ड ये मूव कर जाएगा, जिसको हम एक्टोपिया लेंटिस भी बोलते हैं। तो ये हो गया। और उसके बाद फिर देखिए इस सी से कार्डियोवैस्कुलर इफेक्ट हमको देखने को मिलेगा। और ये कार्डियोवैस्कुलर इफेक्ट क्यों देखने को मिलेगा, क्योंकि जब होमोसिस्टीन इंक्रीज होगा तो ये कॉज करता है थ्रोम्बोसिस को। तो जब थ्रोम्बोसिस कॉज करेगा तो थ्रोम्बोसिस और एथेरोस्क्लेरोसिस दोनों देखने को मिलेगा, जिसकी वजह से स्ट्रोक और एमआई भी हमको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो कार्डियोवैस्कुलर डिजीज भी ये कॉज कर सकता है, ठीक है, कॉज करेगा। इसका इसकी क्लिनिकल फाइंडिंग है। और हमको काइफोसिस देखने को मिलेगा, तो देखिए वाई से काइफोसिस, हमको काइफोसिस देखने को मिलेगा और इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी भी देखने को मिलेगा और हाइपोपिगमेंटेड स्किन देखने को मिलेगा, ठीक है, ये हो गया। और उसके बाद फिर बताया गया in homocystinuria lens sublux down and in, तो बताया गया कि होमोसिस्टीन्यूरिया में लेंस जो होता है ये डाउन और इन हो जाता है।
और जबकि मार्फन सिंड्रोम की हम बात करें तो देखिए Marfan up and fans out, Marfan में क्या होता है, ऊपर होता है और बाहर हो जाता है, ठीक है। तो हमने इस वीडियो में पूरी बात की homocystinuria के बारे में और दूसरी भी हमने डिजीज़ की बात की जो इस पाथवे में जनरेट हो सकती हैं।